हम अपने ही सबसे अच्छे दोस्त होते हैं। हम चौबीस घंटे अपने मन में जीते हैं। हमारा मन हमारा सबसे अच्छा दोस्त बन सकता है या नहीं, यह पूरी तरह हम पर निर्भर करता है कि हम इसे कैसे पोषित करते हैं। अपनी ज़िंदगी को रोमांटिक बनाना यानी हर रोज़ के छोटे छोटे पलों में खूबसूरती, खुशी और आश्चर्य को ढूंढना। इसमें छोटी छोटी बातों की सराहना करना, सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाना और यादगार अनुभव बनाना शामिल है। अपनी ज़िंदगी को रोमांटिक बनाना हमें अच्छी चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने और कृतज्ञता और श्रद्धा के साथ जीने के लिए प्रेरित करता है। यह दुनिया को मोहक दृष्टिकोण से देखने की प्रेरणा देता है, जिससे साधारण दिन भी खास और असाधारण महसूस होता है। मैं अपनी ज़िंदगी को रोमांटिक बनाने के लिए अलग अलग चीज़ें करती हूँ। आपके लिए यह अलग हो सकता है, लेकिन आधार वही है। एक सार्थक जीवन जीने के लिए अपनी ज़िंदगी को रोमांटिक बनाना आपके दैनिक रूटीन को कुछ खास और सार्थक बना सकता है। यहाँ कुछ तरीके हैं जिनसे आप अपनी ज़िंदगी को रोमांटिक बना सकते हैं। प्रकृति में समय बिताना मुझे जीवित महसूस कराता है। सूर्य उदय और सूर्यास्त देखना मुझे प्रकृति से जोड़ता है। कभी कभी मैं आराम से टहलती हूँ और अपने आस पास की खूबसूरती को नोटिस करती हूँ। भगवान ने इस दुनिया को बहुत ही खूबसूरत तरीके से बनाया है, जैसे हर जगह छोटे छोटे चमत्कार हैं। बादलों को देखते हुए मुझे एहसास होता है कि ज़िंदगी कितनी आसान हो सकती है और कुछ भी संभव है। यह प्रकृति से जुड़ने और जीवन की खुशी और आनंद महसूस करने में मदद करता है। हर दिन सुबह जल्दी उठकर सूर्य उदय देखें, शाम को सूर्यास्त का आनंद लें, पार्क या बगीचे में टहलने और पेड़ पौधों, फूलों और पक्षियों की सुंदरता को देखें। कभी कभी अकेले या दोस्तों के साथ पिकनिक मनाएँ। माइंडफुलनेस का अभ्यास करते हुए वर्तमान क्षण का पूरी तरह अनुभव करती हूँ। चाहे मैं खाना खा रही हूँ, किसी से बात कर रही हूँ, मैं अपने फ़ोन को साइड में रखकर पूरी तरह से सुनती हूँ और अच्छी बातचीत करती हूँ। या अगर मैं कोई किताब पढ़ रही हूँ तो मैं एक बार में सिर्फ़ एक ही चीज़ करती हूँ। इससे मुझे सार्थक और उद्देश्यपूर्ण जीवन जीने में बहुत मदद मिल रही है। इसने मेरी ज़िंदगी में बहुत सारे बदलाव और स्वतंत्रता लाई है। खाना खाते समय टीवी या फ़ोन का उपयोग ना करें। खाने के स्वाद, बनावट और खुशबू का आनंद लें। बातचीत करते समय अपने फ़ोन को दूर रखें और पूरी तरह से सुनें। जब आप कोई किताब पढ़ रहे हों तो केवल उसी किताब पर ध्यान केंद्रित करें। हर रोज़ कुछ मिनटों के लिए ध्यान करें और अपनी सांसों पर ध्यान केंद्रित करें।
यह मेरे दिन का बहुत ही खूबसूरत हिस्सा है, जब मैं सिर्फ़ अपने विचारों के साथ होती हूँ और देखती हूँ कि मेरे अंदर क्या चल रहा है। अपने विचारों, सपनों और दैनिक अनुभवों को लिखना मुझे एक बेहतर इंसान बनने में मदद करता है और अपने दिन पर विचार करने से मेरे वर्तमान जीवन के लिए खुशी और कृतज्ञता आती है। और तरीके, हर दिन कुछ मिनट निकाल कर अपने विचारों और अनुभवों को लिखें। अपने सपनों और लक्ष्यों को भी लिखें और उन्हें हासिल करने की योजनाएँ बनाएँ। अपने दिन की महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे मिलने वाली सीख को लिखें। लिखते समय सकारात्मक भाषा का उपयोग करें और उन चीज़ों पर ध्यान दें जिनके लिए आप आभारी हैं। मुझे नई रेसिपीज़ बनाना बहुत पसंद है। खाना हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। कहते हैं, जैसा खाना खाएँगे वैसा ही हमारा मन बनेगा। खाना बनाते और खाते समय ध्यान देना महत्वपूर्ण है। मैं समय लेकर खाना बनाती हूँ और इसे पूरी तरह से आनंदित होकर खाती हूँ। नई रेसिपीज़ ट्राई करें और उन्हें प्यार और ध्यान से बनाएँ। खाने का समय एक सजीव अनुभव बनाएँ, इसे अच्छे से सजाएँ और हर बाइट का आनंद लें। परिवार और दोस्तों के साथ मिलकर खाना बनाएँ और इसे मिलकर खाएँ। ताज़े और स्वस्थ सामग्री का उपयोग करें। क्यों किसी और से फूल पाने का इंतज़ार करें जब हम खुद के लिए फूल खरीद सकते हैं। अपने आप को संवारें और खुद को वही व्यवहार दें जो आप दूसरों से चाहते हैं। खुद को स्पा डे दें। अपने लिए सेल्फ केयर और पैम्पर केयर रूटीन बनाएँ। अपने लिए दैनिक या साप्ताहिक रूटीन या स्व देखभाल रविवार स्थापित करें, जिसमें आप अपने लिए एक अच्छा सा टाइम निर्धारित कर सकते हैं और अपने साथ समय व्यतीत कर सकते हैं। खुद को फूल खरीदें और उन्हें अपने घर पर सजाएँ। घर पर स्पा दिवस मनाएँ, जिसमें स्नान, फेशियल और अन्य स्व देखभाल रूटीन शामिल हो। हर दिन या हफ़्ते में एक बार स्व देखभाल के लिए समय निकालें। अपने आप को समय समय पर छोटे छोटे उपहार दें। यह सबसे अच्छा काम है जो मैंने अपने लिए किया है। मैंने सालों पहले कृतज्ञता का अभ्यास करना शुरू किया था। यह मेरे खुद की खुशी के लिए बेहतर परिणाम पाने में मदद करता है। यह पूरी तरह हमारे हाथ में है कि हम कैसा महसूस करना चाहते हैं। जितनी अधिक चीज़ों के लिए आप आभारी होंगे, उतना ही आपका ध्यान जीवन के सकारात्मक पहलुओं पर केंद्रित होगा। हर किसी के पास आभारी होने के लिए बहुत कुछ है, कुछ ना कुछ होता ही है। यह मेरे दिन का हिस्सा है कि मैं जीवन और वर्तमान में ले रही सांस के लिए आभारी हूँ। हर दिन सुबह या रात को तीन चीज़ें लिखें जिनके लिए आप आभारी हैं। अपने परिवार और दोस्तों को बताएँ कि आप उनके लिए आभारी हैं। उन छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान दें जो आपके जीवन में खुशी लाती हैं। कठिन समय में भी उन उन सीखों पर ध्यान दें जो आपको मिली हैं। हमारी व्यस्त दिनचर्या में अक्सर हम अपने पसंदीदा कामों के लिए समय नहीं निकाल पाते हैं। इंटरनेट पर समय बिताने के बजाय मैं अपने शौक़ के लिए समय निकालती हूँ। मुझे क्राफ्टिंग करना बहुत पसंद है। इससे मुझे एकता का एहसास होता है और समय कहाँ जाता है इसका पता नहीं चलता। यह ध्यान जैसा लगता है। बहाव की अवस्था में जाना एक अलग ही अनुभव होता है। उन गतिविधियों को करें जो आपको पसंद हो, चाहे वो पेंटिंग हो, गार्डनिंग हो, बेकिंग हो, कोई इंस्ट्रूमेंट बजाना हो या कुछ भी जो आपको फ्लो स्टेट में जाने में हेल्प करता हो। हर हफ़्ते कुछ घंटे अपने शौक़ के लिए समय निकालें। अपने शौक़ को प्राथमिकता दें और उन नियमित रूप से करें। नए शौक़ ट्राई करें और उन्हें सीखने की प्रक्रिया का आनंद लें। अपने शौक़ को दूसरों के साथ साझा करें और उनसे प्रेरणा लें। अधिकतर हम अपने बड़े पलों का जश्न मनाते हैं, लेकिन यह भी उतना ही महत्वपूर्ण है कि हम अपने छोटे छोटे पलों का भी जश्न मनाएँ। अपनी छोटी छोटी जीत को स्वीकारें और उनका जश्न मनाएँ, चाहे वे कितनी भी छोटी क्यों ना हो। छोटी छोटी उपलब्धियाँ ही बड़ी बनने में मदद करती हैं। खुद की सराहना करें और अपने सपनों को पूरी तरह जिएँ। हर दिन या हफ़्ते के अंत में अपनी छोटी छोटी जीत की सूची बनाएँ। अपनी उपलब्धियों के लिए खुद को पुरस्कृत करें। अपने परिवार और दोस्तों के साथ अपने जीत को साझा करें और उनका समर्थन प्राप्त करें। अपने लक्ष्य को छोटे छोटे हिस्सों में बांटें और हर हिस्से को पूरा करने पर जश्न मनाएँ। उम्मीद है कि यह वीडियो आपके लिए सार्थक हो। अधिक वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। राधे कृष्णा।